तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kpit के बारे में और kpit ने आज अपने क्वार्टर फोर के नंबर्स अनाउंस कर दिए हैं। इनफैक्ट थोड़ी देर पहले ही दोस्तों यहाँ पर नंबर्स अनाउंस हुए हैं और जैसे ही नंबर्स अनाउंस हुए हमने देखा कि स्टॉक प्राइस में हमको एक शानदार तेजी देखने को मिल रही है। अराउंड देखिए 9% की हमको यहाँ पर स्टॉक में एक रनअप देखने को मिला है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मार्केट को भी दोस्तों नंबर्स काफ़ी पसंद आए हैं और मार्केट ने इस चीज़ को यहाँ पर रिवॉर्ड किया है करीब 9% की ज़बरदस्त तेजी। तो इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं देखिए नंबर्स का। हर मैट्रिक पे यहाँ पर हम चेक करेंगे किस प्रकार का परफॉर्मेंस Q4 में हमको देखने को मिला है और साथ ही साथ लास्ट में हम टेक्निकल चार्ट पे देखेंगे क्या अब यहाँ पर बाइंग लेवल हो सकते हैं, क्या हमको करना है, क्या हमारी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए। वीडियो पूरा देखिएगा, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो चलिए नंबर्स पे चलते हैं हम सीधा। तो अगर हम पीएनएल देखें सबसे पहले यहाँ पर तो मिलियंस में वैल्यू है, करोड़ में बात करेंगे तो 540 करोड़ का रेवेन्यू पिछले साल था मार्च के क्वार्टर में, इस साल बढ़ के हो चुका है 651 करोड़ का। तो अच्छी खासी ग्रोथ हमको यहाँ पर ईयर ऑन ईयर देखने को मिल रही है टॉप लाइन में, यानी कि रेवेन्यू में। तो करीब करीब दोस्तों ये जो है 21% की ग्रोथ हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है। सिक्वेंशियल बेसिस पे भी आप देख सकते हैं यहाँ पर अराउंड 5% के आसपास ग्रोथ देखने को मिल रही है। प्रॉफिट की बात करते हैं तो यहाँ पर प्रॉफिट है 52 करोड़ का प्रॉफिट बढ़ के हो चुका है 78 करोड़ का। तो आप देखिए ईयर ऑन ईयर 50% की प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ जो कि अमेजिंग है। और सिक्वेंशियल बेसिस पे भी आप देखेंगे तो यहाँ पर करीब करीब आप मान के चलिए कि ten percent, ten to eleven percent की हमको यहाँ पर सिक्वेंशियल बेसिस पे भी ग्रोथ देखने को मिली है। तो यानी कि टॉप लाइन, बॉटम लाइन और अगर हम बात करते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की तो ये भी हमको सिक्वेंशियल और ईयर, ईयर ऑन बेसिस पे हमको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर बात करते हैं देखिए मार्जिन्स की, तो मार्जिन्स किस तरीके से रहे हैं कंपनी के वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा मार्जिन्स जो यहाँ पर ट्रेंड है। तो देखिए अब की बात है दोस्तों 18.6% के मार्जिन जो कि सिक्वेंशियल बेसिस पे मतलब पिछले क्वार्टर में थे 18.5% के और पिछले साल इसी क्वार्टर में थे यहाँ पर 17.2% के। तो यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये है कि कंपनी ने ईयर ऑन ईयर भी मार्जिन अपना इंक्रीज किया है और सिक्वेंशियल बेसिस पे भी यहाँ पर मार्जिन हमको इंप्रूव होते हुए देखने को मिले, which is really amazing. Company ने दोस्तों अट्रिशन का डेटा यहाँ पर नहीं दिया है, मैंने पूरा चेक कर लिया है, कंपनी ने अट्रिशन का डेटा यहाँ पर नहीं दिया है, लेकिन जैसे यहाँ पर अट्रिशन का डेटा आएगा, कौन कॉल में आएगा, जहाँ भी आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन at this point of time numbers काफ़ी अच्छे हैं, टॉप लाइन अच्छी है, बॉटम लाइन ग्रो हुआ है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट ग्रो हुआ है एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आप देख सकते हैं कि हमको year on year sequential basis पे यहाँ पर इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कि रियली अमेजिंग चीज़ है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं डील्स की, तो यहाँ पर कुछ न्यू एंगेजमेंट्स, न्यू डील्स की बात करें तो देखिए करीब 125 मिलियन डॉलर प्लस की हमको यहाँ पर डील देखने को मिल रही है। एक अमेरिकन कार मैन्युफैक्चरर है जिन, जिनके साथ kpit ने यहाँ पर अपना एक एंगेजमेंट किया है for the power train virtualisation domain. एक लीडिंग यूरोपियन कार मैन्युफैक्चरर है, उनके साथ यहाँ पर पार्टनरशिप की है for, for the you know AUTOSAR and vehicle diagnostic domains, leading American commercial vehicle. तो काफ़ी देखिए कमर्शियल जो इनका वर्टिकल है, कमर्शियल जो व्हीकल का वर्टिकल है, इनका काफ़ी अच्छी तेजी से ग्रो हो रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी कमर्शियल डील्स हमको यहाँ पर आती हुई देखने को मिल रही है। और ये चीज़ मैं आपको बताऊं तो वर्टिकल अगर हम देखें, वर्टिकल अगर हम डेटा देखें कि वर्टिकल में क्या ग्रोथ है, देखिए पैसेंजर कार की यहाँ पर जो ग्रोथ है 10.9% है ईयर ऑन ईयर, लेकिन कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट की जो ग्रोथ है वो 32.4% है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। और यहाँ पर काफ़ी सारी डील्स इन्होंने इस क्वार्टर में भी विन की है। अदर में देखिए 90.3% की ग्रोथ, और जो इनकी सर्विसेज है power train, AD, ADS, connected vehicle, तो यहाँ पर हमको अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। पावर ट्रेन में थोड़ा सा डिक्लाइन है ईयर ऑन ईयर, लेकिन कनेक्टेड व्हीकल में आप देखिए 30% की ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है। और ज्योग्राफी वाइज भी हर ज्योग्राफी में यूएस, यूरोप, एशिया हमको यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो अगेन वर्टिकल वाइज भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है और इसी की वजह से आप देखेंगे कि स्टॉक के प्राइस में हमको एक ज़बरदस्त रैली यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर हम बात कर रहे थे डील की, तो देखिए कितनी सारी डील्स यहाँ पर विन की है, ठीक है। और एक और यहाँ पर दोस्तों बड़ी डील इन्होंने जो है लार्ज एंगेजमेंट यहाँ पर इनका जो है इन्होंने एक अग्रीमेंट साइन किया विद दी यूरोपियन ओईएम, उनके साथ ये पार्टनरशिप करने वाले हैं for the ECU platform software, जो कि यहाँ पर 70 प्लस मिलियन यूरो की डील है। 80% of the revenue expected to be delivered over the next 5 year. तो यहाँ पर रेवेन्यू विजिबिलिटी क्लियरली नजर आ जाती है कि यहाँ पर इनके पास लार्ज डील है, टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू काफ़ी अच्छी यहाँ पर नजर आ रही है। तो अगेन ये भी एक प्रॉमिसिंग चीज़ हमको देखने को मिलती है। और डिविडेंड भी कंपनी ने यहाँ पर अनाउंस किया है 1.85 रुपीज़ पर शेयर का यहाँ पर डिविडेंड भी हमको मिलता हुआ देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बात करते हैं देखिए एक बार वैल्यूएशन की, तो वैल्यूएशन यहाँ पर स्टॉक का पी आपको 61.2 का देखने को मिलेगा, लेकिन इस क्वार्टर के यहाँ पर ईपीएस आ चुके हैं और ईपीएस यहाँ पर आया है 2.92, ठीक है। इसको आप मोटा-मोटा मान लीजिए 3 का, तो अगर आप 3 से डिवाइड करेंगे यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर अगर आप ऐड करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ईपीएस अगर आप 2 को ऐड करते हैं, 2.37, 2.55 एंड 3 को ऐड करेंगे तो आपके पास करीब करीब यहाँ पर 10 का ईपीएस आ जाएगा। अगर आप उसको करंट मार्केट प्राइस यानी कि 553 से डिवाइड करेंगे 10 को, तो आपको यहाँ पर 55 के आसपास बेसिकली जो है पी मिल जाएगा। और उसकी वजह से, और ये इसी की वजह से आपने देख लिया कि स्टॉक प्राइस में हमको वापस से तेजी देखने को मिल गई है। हमने देखा दोस्तों यहाँ पर L N T, L T T S हो गया, टाटा इलेक्सी हो गया या फिर kpit हो गया, तीनों ही E R N D focused company है और तीनों ही यहाँ पर अच्छा परफॉर्म किया है। तीनों के मार्जिन्स मेंटेन रहते हुए देखने को मिले, तीनों ने यहाँ पर ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट यहाँ पर अपना इंक्रीमेंटली यहाँ पर ग्रो किया है। साथ ही साथ टॉप लाइन बॉटम लाइन में भी ग्रोथ देखने को मिली और टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू तीनों की अच्छी है। तो यहाँ से ये पता चल रहा है कि definitely E R N D space यहाँ पर ग्रो कर रहा है, यहाँ पर डील पाइपलाइन काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर ग्रोथ के चांसेस प्रोस्पेक्ट जो है फ्यूचर के काफ़ी अच्छे नजर आते हैं। और यहाँ पर इन तीनों में से KPIT at this point of time जो है थोड़ी छोटी कंपनी है मार्केट कैप के लिहाज से, लेकिन ये महंगी है, ऐसी नहीं है कि ये सस्ती है, महंगा तीनों है। देखिए टाटा एलेक्सी सबसे महंगी है, उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर kpit, उसके बाद एल टी टी एस है, क्योंकि एल टी टी एस में काफ़ी करेक्शन हो चुका है। तो आप यहाँ पर जो कंपनी आपको पसंद आती है उसमें आप निवेश कर सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है E R N D space काफ़ी एक ज़बरदस्त यहाँ पर सेगमेंट है जहां पर ग्रोथ के पोटेंशियल अच्छे हैं, जो डायनेमिक्स हैं इस इंडस्ट्री के ग्रो हो रहे हैं, डिजिटलाइजेशन की बात करें हम, प्लांट मशीनरी की बात करें या फिर हॉस्पिटैलिटी की बात करें, मेडिकल इक्विपमेंट्स की बात करें, तो यहाँ पर जो है रिसर्च या जो इंजीनियरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रहा है कंपनीज के द्वारा और यहाँ पर जो फोकस्ड कंपनीज हैं वो काफ़ी मुझे लगता है कि अच्छा करेंगी। तो ये कंपनी भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। बाकी टेक पे, यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं तो देखिए साढ़े नौ परसेंट की तेजी है, गजब की हमको यहाँ पर बाइंग होती हुई देखने को मिल रही है। एक ज़बरदस्त यहाँ पर डिमांड जोन था, ठीक है, अगर नंबर अच्छे नहीं आते तो ये स्टॉक आपको दोस्तों 470 तक भी आता हुआ देखने को मिल सकता था। और यहाँ पर मैं उम्मीद कर रहा था कि यहाँ पर ये स्टॉक नीचे आएगा, लेकिन यहाँ पर दोस्तों जो नंबर आए हैं वो अमेजिंग रहे हैं, तो स्टॉक वापस ऊपर, वापस से ऊपर हमको जाता हुआ देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आप बाइंग करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत SIP आप निवेश कर सकते हैं, लेकिन लमसम यहाँ मत कीजिए क्योंकि पूरा अभी IT sector pressure में है और ऊपर से ब्रॉडर मार्केट्स भी प्रेशर में है। तो नंबर्स आ चुके हैं, वो चीज़ यहाँ पर हमको रिफ्लेक्ट होती हुई देखने को मिल चुकी है। तो आप SIP कर सकते हैं अगर आप यहाँ पर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं लॉन्ग टर्म के लिए, तो बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी काफ़ी अच्छी है, कंपनी का जो सेगमेंट है जिस वर्टिकल में कंपनी काम कर रही है वो भी शानदार है। तो तीनों में से आप कोई भी चुन सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से अभी LTTS और KPIT यहाँ पर वैल्यूएशन वाइज अच्छी नजर आ रही है रादर देन टाटा एलेक्सी। टाटा एलेक्सी में आप वेट कर सकते हो और हमने देखा है कि टाटा एलेक्सी में थोड़ा बहुत करेक्शन भी हो रहा है। तो ये था दोस्तों पूरा एनालिसिस। नंबर अगर आपको कैसे लगे, अच्छे लगे हैं खराब लगे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या आप इन्वेस्टेड हैं, क्या कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड हैं या शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टेड हैं, वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो ये है वीडियो, अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.